हेलो फ्रेंड्स आज हम स्टार्ट करने जानें फाइवर ऑप्टिक केवल वाट इस फाइवर ऑप्टिक केवल क्या होती है टाइप्स कितने प्रकार के होती है और बिल्कुल बेसिक से पढ़ेंगे और इससे पहले अगर आपने पहले वारी वीडियो नहीं देखी है तो आप वो वीडियो ज़रू देखेगा अगर आपने नहीं देखे है इससे स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप ओ लेविल की तैयारी कर रहे हैं तो ओ लेविल में जो हमारा ICT सब्जेक्ट होता है यह उसकी सीरीज चल रही है ICT में यह कोशन बनता ह फाइवर ऑक्टिक केवल जिसके 75% चांस होते हैं एक्जाम में आने के ठीक है तो इसे बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा बिल्कुल बेसिक से मैं बढ़ाँगा अगर आप IT टूल्स और इंटरनेटी भी बिल्कुल बेसिक से पढ़ना चाहते हैं तो आप चैनल के पिले ल फाइवर ऑप्टिक केवल क्या है तो कोक्सियल केवल और टुस्टिट पर केवल जो हम पहले पढ़ चुके हैं केवल इलेक्ट्रोनिक सिंगल की मदद से डेटा को ले जाते थी ठीक है जबकि फाइवर ऑप्टिक केवल लाइट के माधियम से डेटा को ले जाती हैं और फा फाइवर अप्टिक केवल्स की वेंद्विथ दूसरी मेटल केवल्स से जादा होती है तो दूसरी मेटल केवल्स से थोड़ी जादा होती है इसका मतलब यह है कि यह केवल्स दूसरी केवल्स से अधिक डेटा केरी कर सकती है अधिक डेटा कर सकती है फाइवर अप्टिक केव फॉर कुर्चिन शॉर्य क्यवल जो थार्ग फाइवर उप्टिक केवल में यूज़ होता है ठीक है उसकी टैपस देखनें तेक्न कमाजी में दो तरह हैं की अपकिता की तो सान फाइवर अप्टिक केवल स्यूज की जाती है सुस्चLS में सेंगरम अधिमोंड सिंगरमोड में Fiber Optic Cables में एक बार में एक ही डेटारी ट्रेवल करती है ठीक है दूसरे में कहोता है Multi Mode Fiber Multi Mode Fiber Optic Cables में एक बार में Multiple Data Rays ट्रेवल कर सकती है तो यह Single and Multi Mode हो गया तो यह वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके मुझे बताओ अगर आप ओलिवल तेयरी कर रहे हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करो